हाय स्टूडेंट्स, मैं सोनिया VIDYA GURU से Current Affairs का नया सेशन स्टार्ट करने वाले हैं। Current Affairs का नया सेशन, ये जून का सेशन है, जून 2022 का। बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपके लिए सेलेक्ट करके लाती हूँ। हर वीडियो आप देख लीजिएगा कि 50 से 60 नए पॉइंट्स आप पढ़ते हैं, क्योंकि एक पेज पर जनरली 3 पॉइंट्स आते हैं। 22 के आसपास, 20 के आसपास पेजेस हुए, 19 के आसपास पेजेस हुए। अगर आप उसको सिर्फ डबल भी कर दोगे तब भी आप ये समझ जाओगे कि 38 तो मिनिमम है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। 3-4 क्वेश्चन हर पेज पे होते हैं, 50 से 60 नए पॉइंट्स पढ़ेंगे। मैं ये कहना चाह रही हूँ सब इंपॉर्टेंट होंगे। वीडियो एंड तक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन आप स्किप नहीं कर पाओगे, क्योंकि मैं अपनी तरफ से सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए चुन के लाती हूँ। ये सेशन हिंदी मीडियम में आप देख पा रहे हो। अगर आपको हिंदी कंफर्टेबल नहीं है then switch to the English session, that is also there. Complete English medium session is also provided, is also uploaded on our platform. अब ये सेशन हिंदी में होने वाला है, मैं स्टार्ट तो कर दूं, उससे पहले अपने लिए एक लाइक की उम्मीद मैं कर रही हूं, क्योंकि मैं इतने सारे क्वेश्चन आपके लिए ढूंढ के लाई हूं, तो आप जरूर एक लाइक का बटन दबा दोगे। फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा जो भी किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर देना पक्का से, अगर नहीं किया बेल आइकॉन आता है साथ में ही सब्सक्राइब के जरूर दबाना, क्योंकि बेल आइकॉन प्रेस नहीं करोगे नोटिफिकेशंस नहीं आएंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि वीडियो अपलोड हुआ है। तो नया वीडियो देखने के लिए ही सब्सक्राइब करना है आपको। चलिए अब पहले क्वेश्चन से मैं स्टार्ट तो कर दूं। पहले क्वेश्चन में बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जो बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा फ्रेंच ओपन को पढ़ के बैठे होंगे और बहुत सारे क्वेश्चन उनको पहले से आ भी गए होंगे। लेकिन अब सुनिए, हम वहां से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाल के लाते हैं कि मेन सिंगल्स हर बार पढ़ना होता है, सबको पता है, विमेन सिंगल्स हर बार पढ़ना होता है, मिक्स डबल्स हर बार पढ़ना होता है, तो ये सब चीजें। लेकिन इसके अलावा थोड़ा थोड़ा सा नेशनैलिटी भी जानते जाइए प्लेयर्स की। आगे बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे, सिर्फ इतने ही नहीं है। 60 क्वेश्चन के लिए कहाँ कहाँ से क्या क्या लाना पड़ता है आप खुद समझते हो। पहला क्वेश्चन अब देखिए, हम टॉपिक वाइज Current Affairs पढ़ाते हैं, तो टॉपिक वाइज में स्पोर्ट्स टूर्नामेंट है, आप ऊपर देख पा रहे हो, कैटेगरी बना दी ना हमने। तो टॉपिक क्या है, स्पोर्ट्स है। अभी स्पोर्ट्स है तो स्पोर्ट्स में टूर्नामेंट्स में हम कह रहे हैं हम फ्रेंच ओपन से स्टार्ट करेंगे। फ्रेंच ओपन में सबसे पहला मेन सिंगल्स ही होता है, हर कोई वही पढ़ाता है, हर कोई वही लिखता है। तो मेन सिंगल्स में राफेल नडाल, राफेल नडाल जो है वो स्पेन के हैं, 22वां ग्रैंड स्लैम जीत रहे हैं। आप ये तो सोचिए कि कितने सीनियर और कितने बड़े हो चुके हैं ये। 22 ग्रैंड स्लैम में ये 14 तो फ्रेंच ओपन ही जीते हैं। यहां पर लिखा है, मैंने ध्यान से देखिए, मैंने क्या कहा, राफेल नडाल जीते हैं मेन सिंगल्स, फ्रेंच ओपन की बात कर रहे हैं। हमने कहा राफेल नडाल स्पेन के हैं, हराया किसको है सिंगल्स के अंदर, हराया किसको है थोड़ा जान लेंगे तो अच्छा हो जाएगा। कैस्पर रड नाम है इनका और ये नॉर्वे के हैं जिनको हराया है किसने, राफेल नडाल ने। हम कह रहे हैं टोटल 22 ग्रैंड स्लैम जीते हैं ये, जिसमें 14 फ्रेंच ओपन है। मतलब आप ये सोचिए ना, जो जीते हैं जितने भी ग्रैंड स्लैम उनमें सबसे ज्यादा फ्रेंच ओपन जीता है, ये कहना चाह रहे हैं हम। अब अगर आप नेक्स्ट देखेंगे तो ये विमेन सिंगल्स की बात हो रही है। ईगा स्वाटेक के नाम जो है, ईगा स्वाटेक का नाम आपने पहले भी सुना होगा मुझसे, ये पोलैंड की हैं, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ईगा स्वाटेक, हमने कहा पोलैंड की है। हराया किसको है? कोको गॉफ को हराया है, ये यूएसए की है। सिंगल्स के अंदर जिनको हराया है, जो रनर अप्स रहे उनका नाम याद कर लीजिए, आपके लिए अच्छा हो जाएगा, क्योंकि रनर अप का नाम पूछ लिया जाता है कभी-कभी और सिंगल्स में ऐसा ट्रेंड थोड़ा होता है। अब जब हम बात कर रहे हैं स्पोर्ट्स टूर्नामेंट में फ्रेंच ओपन की ही, आगे बढ़ के देखिए जरा मेंस डबल्स आ रहा है, तो मेंस डबल्स भी इंपॉर्टेंट होता है। हम कह रहे हैं यहाँ पर मार्सेलो एरेवेलो, मार्सेलो एरेवेलो, और हम कह रहे हैं साथ में, पहले तो मेंस डबल्स है तो हम दो मेन की बात कर रहे हैं, दो पुरुषों की, दो मेल्स की बात कर रहे हैं। हम कह रहे हैं यहाँ पर जॉन जूलियन रोहर और Roger, the way you wish to pronounce it, हम कह रहे हैं जॉन जूलियन रॉजर, हम कह रहे हैं मार्सेलो और जॉन जूलियन जो है लिफ्ट किया टाइटल मेंस डबल्स वाला। फिर हम बात करें विमेंस डबल्स की तो कैरोलिन गार्सिया और क्रिस्टीना लैडेनोविक, क्रिस्टीना लैडेनोविक और कैरोलिन गार्सिया, हम कह रहे हैं ये विमेंस डबल्स का टाइटल इन्होंने जीता। उसके बाद मिक्स डबल्स की बात करते हैं। मिक्स डबल्स में एक मेल और एक फीमेल आ जाएगा, लेकिन आप जानते हैं ये टूर्नामेंट में सबसे इंपॉर्टेंट वाले टाइटल्स होते हैं, इसीलिए इनके बारे में क्वेश्चन आना, देखिए सारे नाम आपके लिए थोड़े ऑड होंगे, याद कर पाना भी मुश्किल होगा। तो अगर मैं सिर्फ पाँच ही मिनट में आपको ये सारे पढ़ा रही हूँ तो इसका मतलब मैं कुछ इंपॉर्टेंट सेलेक्ट करके लाई हूँ। नाम आप बार बार खुद बोलेंगे तभी याद होगा, क्योंकि अगर आप ईगा स्वाटेक देखिए, आप क्रिस्टीना लैडेनोविक देखिए या राफेल नडाल देखिए, आप ये सबके नाम बहुत बार पहले ही सुन चुके हो, तो ये आपके लिए इतना मुश्किल नहीं होगा। चार पांच बार इनका नाम सुनते जाएंगे क्योंकि यही पार्टिसिपेंट्स हैं, चाहे विंबलडन हो चाहे यूएस ओपन हो, और इतने सारे यही के यही जीत भी जाते हैं, इसलिए नाम बहुत ज्यादा मुश्किल आपके लिए नहीं होगा। क्रिस्टीना लैडेनोविक और कैरोलिन गार्सिया, हम कह रहे हैं ये क्या विमेंस डबल्स का टाइटल जीतती हुई, मिक्स डबल्स में एक मेल एक फीमेल। अब आप देखिए यहाँ पर हम कह रहे हैं इना सिबाहारा, नेक्स्ट हम कह रहे हैं वीसली कुलहॉफ, वीसली कुलहॉफ, हम यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं ये मिक्स डबल्स का टाइटल, एक फीमेल एक मेल, हम कह रहे हैं तभी मिक्स डबल्स। नीचे अलग टूर्नामेंट की बात हो रही है, यहाँ पर हम एशिया कप की बात करने लगे और वो हीरो मेंस एशिया कप है, ये पढ़िए। हॉकी की पिक्चर लगाई है, आपको ये बताया है कि ये किससे एसोसिएटेड है ये एशिया कप, हीरो वाला ये हॉकी टूर्नामेंट है जिसके अंदर साउथ कोरिया मलेशिया को हरा करके जीत गया। फिर कह रही हूं कि रनर अप के नाम पूछे जाते हैं, विनर के नाम सारे याद कर लेते हैं लेकिन रनर अप के नाम आते हैं, तो प्लीज देखिए साउथ कोरिया मलेशिया को हरा करके जीत गया हीरो मेंस एशिया कप, ठीक है। उसके बाद नीचे वाला पढ़िए, यहाँ पर इंडिया defeated Japan. Same ही बात चल रही है, कंटिन्यूएशन है, इसीलिए देखिए मैंने ऐसा ब्रैकेट सा बना दिया है कि इंडिया जापान को हरा करके ब्रॉन्ज ले आया, इंडिया जापान को हरा के ब्रॉन्ज ले आया। हम इसी टूर्नामेंट की बात कर रहे हैं जिसमें हम कह रहे हैं कि साउथ कोरिया ने मलेशिया को हरा करके हीरो मेंस एशिया कप जीता। ठीक है, ध्यान रखिएगा यहाँ पे सारी बात। इंडिया का जो पोजीशन होता है, अगर कहीं पर भी इंडिया है किसी इंटरनेशनल टूर्नामेंट में, आपके लिए वो जानना हमेशा जरूरी होगा, तो पक्का ध्यान से याद रखिए सारे के सारे फ्रेंच ओपन और एशिया कप के विनर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब टाटा आईपीएल की बात करते हैं। देखिए आईपीएल में सबसे अच्छी बात आपको ये बताऊं, देखिए क्वेश्चन आप पूछे जाते हैं आईपीएल से, इसलिए आईपीएल पढ़ाना पड़ता है। वीवो बोला, ओप्पो बोला, तो अगर अगर ओप्पो बोल दिया या वीवो बोल दिया, ये सिर्फ एग्जाम्पल के लिए ऐसे ही बोल रही हूँ, तो ये टाटा आईपीएल का मतलब स्पॉन्सर कौन कर रहा है? टाटा स्पॉन्सर कर रहा है। यहाँ से ये बात पता चली। हमने कहा ये पंद्रहवें नंबर का था 2022 वाला। हार्दिक पांड्या की शक्ल क्यों लगाई है जरा ये देख लीजिए, क्योंकि गुजरात टाइटंस पहली बार, ध्यान से समझिए, अगर आप नाम लगा रहे हैं स्टेट का तो आप इसका मतलब वहां की टीम को रेफर कर रहे हैं, ठीक है। तो हम कह रहे हैं गुजरात टाइटंस इस बार जीत गए, पहली बार जीते हैं ये, पंद्रह बार हम कह रहे हैं हो रहा है, पंद्रहवें बार में पंद्रहवा वाला जो है वो गुजरात टाइटंस जीत रहा है, तो इससे पहले कभी नहीं जीते हैं वो। फिर मैं कह रही हूँ ये विनर है गुजरात टाइटंस, रनर अप कौन रहा? राजस्थान रॉयल्स। तो राजस्थान रॉयल्स को हराया है किसने? गुजरात टाइटंस ने हराया है। अब अगर कोई कोई आप ये समझिए टीम जीत जाती है तो उसके कैप्टन का नाम जानना आपके लिए जरूरी होता है। आपने सुना भी होगा, बहुत ज्यादा न्यूज चल भी रही थी। तो गुजरात टाइटंस के जो कैप्टन हैं वो हार्दिक पांड्या थे, इसीलिए इनको यहाँ पर लगाया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऑरेंज कैप। अब यहाँ पर <clears throat> आपको ये बताया जाएगा कि ऑरेंज कैप क्यों, पर्पल कैप क्यों, किस लिए मिल रही है। तो ऑरेंज कैप हम कह रहे हैं मैक्सिमम रन्स और मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर किसको? जोस बटलर को, जो राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हैं। और राजस्थान रॉयल्स क्या था? राजस्थान रॉयल्स रनर अप था, ये याद रखिए। अभी मैंने आपको ऊपर पढ़ा था गुजरात टाइटंस जीते थे, राजस्थान रॉयल्स को हरा के जीते थे, लेकिन राजस्थान रॉयल्स ने इतना अच्छा खेला कि वो इतना ऊपर पहुंचा ना। तो हम कह रहे हैं यहाँ पर जोस बटलर है, मैक्सिमम रन्स लेने के लिए मिलती है ऑरेंज कैप, ये बात बता रही हूं मैं आपको। मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर कौन? जोस बटलर, राजस्थान रॉयल्स के लिए ये खेलते हैं, याद रखिएगा, क्योंकि इनकी आइडेंटिटी इस समय इनकी कंट्री नहीं है, इस समय इनकी आइडेंटिटी क्या है प्राइमरीली, वो किस टीम के लिए यहां खेलते हैं वो है इनकी आइडेंटिटी। इसीलिए मैंने क्या बताया आपको, राजस्थान रॉयल्स के लिए ये खेलते हैं। अच्छा, अब जब हम कह रहे हैं पर्पल कैप, अभी मैंने बोला था ना ऑरेंज कैप पर्पल कैप, तो पर्पल कैप आप यहाँ पे देखिए कौन देख पा रहे हैं आप, चहल को देख रहे हैं, युजवेंद्र चहल को आप देख रहे हैं। तो पर्पल कैप दिया जाता है मैक्सिमम विकेट्स के लिए।
मैक्सिमम विकेट्स लेने वाले को दिया जाता है पर्पल कैप। अब ये जो चहल हैं ये राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हैं, ये भी तो राजस्थान रॉयल्स, चाहे जोस बटलर बोलिए या फिर चहल बोलिए, राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हैं मैक्सिमम विकेट्स के लिए। पर्पल कैप भी इनको राजस्थान रॉयल्स को और ऑरेंज कैप भी राजस्थान रॉयल्स के प्लेयर को, ठीक है। अब जब आगे बढ़े तो इमर्जिंग प्लेयर, अब कोई अच्छा खेल रहा है, नया है और इमर्जिंग प्लेयर तो उसको दिया जा रहा है। हम कह रहे हैं इमर्जिंग प्लेयर कौन? उमरान मलिक, ठीक है। आप देख पा रहे हैं पिक्चर यहाँ पर है। अब ये खेलते हैं सनराइजर्स हैदराबाद के लिए, सनराइजर्स हैदराबाद के लिए खेलते हैं, world's number one chess player. अब ये आप इसको देख रहे हैं, ये इनकी फोटो आप देख पा रहे हैं, तो ये है रमेश बाबू प्रज्ञानंदा, ठीक है। अब इन्होंने किसको हराया है? मैग्नस कार्लसन को हराया है। यहां पर देखिए ना, बड़ी बात है ना, वर्ल्ड के number one chess player Magnus Carlsen को हराने वाले Ramesh Babu Praggnanandhaa, he is a kid actually. तो देखिए उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात कर रहे हैं। इंडियन इकोनॉमी अब पढ़ेंगे, अब टॉपिक क्या आ रहा है इंडियन इकोनॉमी। अब यहाँ पर बहुत सारी चीजें डिस्कस करने वाली हैं, वन बाय वन देखते जाइए, अच्छे से देखिए। क्वार्टर फोर का मतलब लास्ट क्वार्टर की बात कर रहे हैं, ठीक है, लास्ट क्वार्टर की बात कर रहे हैं, जनवरी से मार्च वाले क्वार्टर की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब 21-22 लास्ट क्वार्टर 4.1% का जीडीपी ग्रोथ दिखाया गया। जीडीपी ग्रोथ फाइनेंशियल ईयर 21-22 ये पूरे के लिए, पहले ये सुनिए, यहां पर हम सिर्फ क्वार्टर फोर की बात कर रहे थे 4.1%, ठीक है। फिर हम ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं, सकल घरेलू उत्पाद की बात कर रहे हैं। इकोनॉमी के बारे में पता लगाना है तो उसकी जीडीपी से ही तो पता लगाया जाता है ना। तो एक कंट्री की इकोनॉमी के बारे में बताएगा कौन? उसकी जीडीपी। तो जीडीपी ग्रोथ जो है 21-22 पूरे फाइनेंशियल ईयर के लिए हम कह रहे हैं 8.7%, ठीक है। ऊपर वाला क्वार्टर फोर का था। फिस्कल डेफिसिट, राजकोषीय घाटा, ठीक है, डेफिसिट का मतलब घाटा होता है कि अगर हम कह रहे हैं कि इनकम कम हो, गवर्नमेंट की इनकम कम हो और स्पेंडिंग ज्यादा हो तो घाटा होगा, डेफिसिट होगा। फिस्कल डेफिसिट वही डेफिसिट है, अगर मैं आसान भाषा में बात करूं, नहीं तो समझ में नहीं आता है। फिस्कल डेफिसिट राजकोषीय घाटा है। 21-22 की बात हम कर रहे हैं जिसमें ये कह रहा है कि जीडीपी का 6.71% जो है वो फिस्कल डेफिसिट बता रही है गवर्नमेंट, ठीक है, 6.7% ऑफ जीडीपी। फिर हम कह रहे हैं पर कैपिटा इनकम, जो ऑब्वियस सी बात है घट ही जाएगी। पर कैपिटा इनकम एनुअल होती है, आपको ये भी बता दूं क्योंकि यहाँ पे ईयर लिखा है, देख लीजिए 21-22, इसका मतलब per capita income financial year 21-22 के लिए सिर्फ इक्यानवे हजार चार सौ इक्यासी रुपए बस।
India's biggest trading partner in 21-22, सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर इंडिया का यूएसए। चाइना से हम कुछ खरीदते नहीं हैं, इसीलिए चाइना सेकंड नंबर पर है। थर्ड है यूएई। अब दोबारा बता देती हूँ, India's biggest trading partner in 2021 and 22 USA है। अगर आप जानना चाहो नंबर्स में कि यूएसए के साथ हमने कितना ट्रेड किया, तो एक सौ उन्नीस दशमलव चार दो बिलियन डॉलर्स, एक सौ उन्नीस पॉइंट फोर टू बिलियन डॉलर्स का ट्रेड हमने यूएसए के साथ किया। इसीलिए इंडिया का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर कौन? यूएसए। देखिए, अगर आप सीक्वेंस में तीनों याद रखेंगे तो मुझे लगता है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेकंड नंबर पर चाइना है और तीसरे पे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है। तीनों का नाम याद रखना मेरे हिसाब से जरूरी है, आप याद जरूर करिएगा। ये क्वेश्चंस हर पेज पे तीन से चार आप देख पा रहे हो, तो आप समझ पा रहे हो कि मैं एंड तक आपको पचास साठ क्वेश्चन एक वीडियो में करा दूंगी। सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, एक भी स्किप मत करिएगा, प्लीज मत करिएगा। वीडियो खत्म होने तक सब याद कर लीजिएगा। वीडियो समझ में आ रहा है, जो कि आ रहा होगा मुझे ऐसा लग रहा है, तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा पक्का से, अगर अभी तक देख रहे हैं तो। अब अपॉइंटमेंट्स एंड इलेक्शंस पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रैंक्स के ऊपर किस किस को अपॉइंट किया गया है जरा देखिए। पहला क्वेश्चन, इनका नाम आप बहुत सुन चुके हैं, डॉक्टर टेड्रोस अदनम गेब्रियेसस, इथियोपिया वाले। तो हम कह रहे हैं री इलेक्ट किया गया है पांच साल के लिए इनको डब्ल्यू एच ओ का डायरेक्टर जनरल। यही थे डायरेक्टर जनरल, आप जानते हैं, इनका नाम आपने सुना है थ्रू आउट, कितने टाइम से आप समझ पा रहे हैं और सुन रहे होंगे आप। टेड्रोस अदनम गेब्रियेसस, हमने कहा इथियोपिया वाले पांच साल के लिए दोबारा डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल बन गए हैं। फोटो वो रही, रिलेट करिए और याद करिए। नेक्स्ट पॉइंट में देखिए, दिल्ली का एलजी, मतलब दिल्ली का एलजी का जो रैंक है, मतलब एलजी जो हम कह रहे हैं जिसे आप लेफ्टिनेंट गवर्नर बोलते हैं, तो हम कह रहे हैं कि नए एलजी ऑफ दिल्ली बाईसवें नंबर के, क्योंकि अभी आप जानते हैं कि वो पुराने एलजी चले गए, तो विनय कुमार सक्सेना इन्हें बनाया गया है नया एलजी दिल्ली का बाईसवें नंबर का। सीबीएसई की नई चीफ निधि छिब्बर देख पा रहे हैं आप। सीबीएसई की नई चीफ भी अब पूछी जा सकती है, इसलिए मैंने क्वेश्चन डाल दिया है, प्लीज याद रखिए। दिल्ली का स्टेट आइकॉन, बहुत वंडर्स करके आए यश ढल, आपने देखा था, आपने इनका परफॉर्मेंस भी देखा था। बेस्ड ऑन that Delhi का state icon for voter awareness Yash Dhull को बना दिया, याद रखिए। तो यश ढल देखिए, निधि चिब्बर देखिए, या फिर ये विनय कुमार सक्सेना को देखिए, या डॉक्टर टेड्रोस को देखिए। क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट हैं, आप एक भी क्वेश्चन स्किप नहीं कर पाओगे, बस ध्यान से याद करने पे फोकस करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलिए अभी हम बात कर रहे हैं बुक्स एंड ऑथर्स की, ठीक है। बुक्स एंड ऑथर्स में देखिए कितनी इंपॉर्टेंट बुक्स हम पढ़ने वाले हैं। हम रस्किन बॉन्ड भी पढ़ेंगे, हम इंटरनेशनल बुकर प्राइज भी पढ़ेंगे। क्या आप इंटरनेशनल बुकर छोड़ सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकते हैं। ममता बनर्जी को भी कोई अवार्ड मिला है, जरा सुनिए। पहले से स्टार्ट करते हैं इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2022, ठीक है। बुक्स एंड ऑथर्स टॉपिक है, बुक का नाम tomb of sand, tomb of sand. तो ये टूम ऑफ सैंड जो है it was written by Geetanjali Shree. Translate किया इसको डेजी रॉकवेल ने। दोबारा सुनिए, गीतांजलि श्री ने टूम ऑफ सैंड लिखी, ठीक है। ट्रांसलेट किया इसको डेजी रॉकवेल ने। तो राइटर और ट्रांसलेटर दोनों को क्या मिला? इंटरनेशनल बुकर प्राइज मिला। बहुत बड़ी चीज होती है इंटरनेशनल बुकर मिलना, मैं आपको बता दूं तो आपको किताब का नाम, राइटर का नाम और ट्रांसलेटर का नाम तीनों ही याद करने पड़ेंगे। इसके अलावा इसके अंदर बहुत ज्यादा ध्यान मत दीजिए, बहुत ज्यादा एसोसिएटेड चीजें नहीं पूछी जाती हैं। नेक्स्ट देखिए, listen to your heart the London adventure. Listen to your heart the London adventure, ये रस्किन बॉन्ड की लिखी हुई किताब हम कह रहे हैं, London adventure, Ruskin Bond. Bangla Academy award, Bangla Academy award to Mamata Banerjee for Kabita Bitan. अब ये सारे के सारे नाम इंपॉर्टेंट है और जो इनका लिखा हुआ, मतलब आप कहिए किताबें जो हैं वो भी इंपॉर्टेंट होते हैं और राइटर्स भी इंपॉर्टेंट होते हैं। इसलिए मैंने क्या कहा, बांग्ला अकेडमी अवार्ड किसको? ममता बनर्जी को। किसके लिए? कविता बितान के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या आ रहा है, इंपॉर्टेंट डेज एंड डेट्स। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे वर्ल्ड मिल्क डे से। फर्स्ट जून को ऑब्जर्व करते हैं हम लोग वर्ल्ड मिल्क डे। पांच जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे ऑब्जर्व करते हैं हम लोग। तो वो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, उसके बारे में थोड़ा सा लंबा डिस्कशन है। पहले याद रखिए मिल्क डे पहली ही तारीख को और पांच तारीख को हम कह रहे हैं एनवायरनमेंट डे, और ये वर्ल्ड वर्ल्ड है, ये याद रखिएगा। The whole world celebrates them, national नहीं है, वर्ल्ड है। अब जब एनवायरनमेंट डे की बात करने लगे तो उसका theme only one earth, theme only one earth, ठीक है। अब यहां पर ये कह रहा है कि जो होस्ट था स्वीडन था। अब यहां पर एक बात को एसोसिएट करता है कि 1972 में, 1972 में जब पहला यूनाइटेड नेशन का कॉन्फ्रेंस हुआ था एनवायरनमेंट पे, तो वो स्टॉकहोम में हुआ था। स्टॉकहोम कैपिटल है स्वीडन कंट्री की, ये बता दूं आपको। तो ये कहना चाह रहे हैं कि स्टॉकहोम में सेम स्लोगन के साथ, सेम स्लोगन के साथ हम कह रहे हैं स्टॉकहोम में 1972 में यूनाइटेड नेशन का कॉन्फ्रेंस ऑन एनवायरनमेंट हुआ था।
अब ये चीज इंपॉर्टेंट और ज्यादा आपको लगने लगेगी क्योंकि पहली बार स्टॉकहोम, इस बार स्वीडन, मतलब वापस स्वीडन में ही हो रहा है, तो सेम स्लोगन के साथ हो रहा है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पे ही होगा, सीधी बात है, तो 5 जून को ही शुरू हुआ था। अब ये बातें सारी याद रखिए, चाहे वो जगह है, चाहे वो थीम है, चाहे वो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, world no, no tobacco day. Tobacco day तो नहीं कर सकते हैं, नो टोबैको डे करना पड़ेगा। तो वर्ल्ड नो टोबैको डे 31 मई को सेलिब्रेट किया जाता है, जिसका theme tobacco threat to our environment, ठीक है, tobacco threat to our environment हम कह रहे हैं, ये world no tobacco day thirty first May को ऑब्जर्व किया जाता है, याद रखिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बैंकिंग एंड फाइनेंस। अब यहां से वो स्टूडेंट्स जो बैंकिंग के एग्जाम्स लिखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। और मैं आपको बता दूं, एग्जाम देना आपकी प्रायोरिटी है। आप ये समझिए कि बैंकिंग में पहले क्या हुआ था बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाता है। बैंक के एग्जाम्स में आप जब बोलते हो और मुझे लिख करके इतना सारा कुछ बताते हो कि इतने कराए हुए क्वेश्चंस आए, वो इसीलिए आए because even I know, और आपको भी ये बात पता होनी चाहिए कि जो करंट इन्फॉर्मेशन है, जो करंट में बैंकिंग में चल रहा है, वो बैंक एग्जाम्स में बहुत आता है। हम अपने कोर्स के अंदर, अपने लाइव सेशंस के अंदर और अपने वीडियो प्रोग्राम के अंदर डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ाते हैं जो एग्जाम रेलेवेंट होती हैं, जो एग्जाम में आती हैं। अगर आप पढ़ना चाहते हैं, लाइव सेशन आप ज्वाइन कर सकते हैं, आप ऑनलाइन सेशन मतलब वीडियो प्रोग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर्स पे कॉल करके। यहाँ पर देखिए जो हम पढ़ रहे हैं कि बैंकिंग में हाल फिलहाल क्या चल रहा है। अब आप अगर कोई और एग्जाम दे रहे हो, आप SSC दे रहे हो, आप डीएसएसबी दे रहे हो, आप CDS दे रहे हो, तो कुछ क्वेश्चंस आप बैंकिंग वाले छोड़ सकते हो क्योंकि अभी सेशन खत्म नहीं हुआ, बहुत सारा सेशन बचा हुआ है अभी। तो ये कुछ क्वेश्चन जो स्पेसिफिकली सिर्फ बैंक वाले बच्चों के लिए होते हैं। Co branded credit card by Retailio, ठीक है, हम कह रहे हैं ये रिटेल से Retailio, B to B pharma market place है। HDFC के साथ मिल करके रिटेलियो ने क्या करा, को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड जो है वो लॉन्च कर दिया। नेक्स्ट देखिए, to enhance digital payments, Mahagram, Mahagram आप एक फिनटेक स्टार्टअप बोल लो, आप रूरल मतलब रूरल बैंक बोल लो, रूरल नियो बैंक बोल लो, जो बोलना है बोल लो आप। तो हम कह रहे हैं महाग्राम है, मतलब आपको सिर्फ अवेयर कराने के लिए कि महाग्राम क्या है। तो to enhance digital payments, Mahagram जो है उसने टाई अप किया इंडसइंड बैंक के साथ, ठीक है, महाग्राम ने इंडसइंड बैंक के साथ टाई अप किया है, किस लिए किया है, तो वो डिजिटल पेमेंट्स को एनहांस करने के लिए किया है। नेक्स्ट अगर आप देखेंगे तो to offer UPI payments, RBL bank ties up with Amazon Pay. दोबारा सुनिए, जल्दी बोल दिया मैंने कि यूपीआई पेमेंट्स ऑफर करनी है आरबीएल बैंक जो है इसके लिए अमेजॉन पे से टाई अप कर रहा है। questions इंपॉर्टेंट हैं, आप जानते हो हाल फिलहाल बैंकिंग में क्या चल रहा है, questions पक्का आते हैं। और मैं आपको बता दूं कुछ हिस्ट्री में वो इंटरेस्टेड नहीं होते, क्या हुआ क्या हो रहा है, अब क्या चल रहा है बैंकिंग में, वो आपसे जानना चाहते हैं। एज ए स्टूडेंट आपको भी ये पता होना चाहिए कि क्या आता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, minimum net worth for non bank Bharat bill pay operating unit 25 crore. अब इसको थोड़ा सा तोड़ के पढ़िए क्या लिखा हुआ है। लिखा है कि अगर आप non bank Bharat bill pay operating unit हैं या बनना चाहते हैं, ठीक है, तो आपका मिनिमम नेटवर्थ कितना होना चाहिए? 25 करोड़ का होना चाहिए। Non bank Bharat bill payment operating unit हैं या बनना चाहते हैं तो आपका मिनिमम नेटवर्थ कितना होना चाहिए? 25 करोड़। नहीं इससे कम है तो नहीं बन पाएंगे। वो ये कह रहे हैं मिनिमम, देखिए ज्यादा तो ऑब्वियसली बात है ना हो पाएगा, लेकिन मिनिमम कुछ मार्क है ना उनके लिए, तो उन्होंने वो बता दिया है। नेक्स्ट देखिए, RuPay credit card by HPCL Bob financial, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, minimum net worth for scheduled commercial banks to launch credit card business 100 CR। दोबारा सुनिए, कह रहे हैं कि मिनिमम नेटवर्थ किसी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक की लॉन्च करने के लिए क्रेडिट कार्ड कितनी होनी चाहिए? 100 करोड़ मिनिमम होनी चाहिए, तब वो क्रेडिट कार्ड बिजनेस जो है लॉन्च कर पाएंगे। लेकिन अगर वही काम एनबीएफसी करना चाहे तो एनबीएफसी को आरबीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा। NBFCs need RBI approval for the same, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए। अच्छा, अब committee to review customer service standards in RBI regulated entities, BP Kanungo committee है। दोबारा सुनिए, एक कमेटी जो क्या रिव्यू करेगी? कस्टमर सर्विस स्टैंडर्ड्स को आरबीआई रेगुलेटेड एंटिटीज में, कस्टमर सर्विस स्टैंडर्ड्स को आरबीआई रेगुलेटेड एंटिटीज के अंदर उसको रिव्यू करेगी। तो कमेटी कौन सी? बीपी कानूनगो हेड कर रहे हैं उसको, तो बीपी कानूनगो कमेटी। नेक्स्ट में देखिए एलआईसी ने, देखिए अगर कोई बीमा रत्न बोल दे तो बीमा रत्न सुन के आपने पक्का उसको एलआईसी से ही जोड़ देना है, लेकिन आपको ये पता तो हो कि बीमा रत्न है किस बारे में। एलआईसी का new saving life insurance, new savings life insurance plan Bima Ratna, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Airtel payments bank to offer gold loans.
अब गोल्ड लोन है तो मुथूट हम फटाफट से सोच लेते हैं, वही मुथूट है। तो एयरटेल पेमेंट बैंक जो है गोल्ड लोन ऑफर करेगा किसके साथ टाई अप करके, मुथूट फाइनेंस के साथ टाई अप करके। तो ये सारे एसोसिएशन इंपॉर्टेंट होते हैं कि अगर एयरटेल पेमेंट बैंक जो है वो मुथूट के साथ टाई अप कर रहा है, अगर हम ऊपर पढ़ रहे थे कि ये कानूनगो कमेटी है तो नाम इंपॉर्टेंट था। बहुत अच्छे और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, कोई भी क्वेश्चन आप स्किप नहीं कर सकते हैं, मैं आपको पहले ही बता दूं, आप चूज नहीं कर पाएंगे कि कौन सा क्वेश्चन कम इंपॉर्टेंट है। सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा। एग्जाम में एक ही वीडियो से तीन चार क्वेश्चन आ जाएंगे, देख लीजिएगा आप। अगर अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब स्टेट न्यूज पढ़ रहे हैं हम लोग, क्योंकि टॉपिक वाइज पढ़ते हैं तो कैटेगरी आ गई स्टेट न्यूज वाली। इंडिया का पहला अमृत सरोवर, सरोवर की फोटो भी देख लीजिए यहाँ पे। तो इंडिया का पहला अमृत सरोवर ओपन्स इन रामपुर यूपी, ठीक है, पहला अमृत सरोवर ओपन्स इन रामपुर यूपी। लेकिन अब ये नीचे और क्या बात कर रहे हैं, कह रहे हैं अंडर अमृत सरोवर मिशन पिचहत्तर वाटर बॉडीज पर डिस्ट्रिक्ट बनाने की बात चल रही है पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस तक। पिचहत्तर पिचहत्तर पिचहत्तर, आज़ादी के पिचहत्तर साल, वो पिचहत्तर वाला सिग्निफिकेंस, तो इस सब जगह पे आप seventy five, seventy five, India at seventy five सुनते रहते हो। तो आपको बता दूं अंडर अमृत सरोवर मिशन, क्योंकि पहला अमृत सरोवर हम कह रहे हैं कि इन्होंने रामपुर यूपी में बनाया, पिचहत्तर हर डिस्ट्रिक्ट में, तो पहला वाला इंपॉर्टेंट होता है ना, इसलिए याद रखिए। तो पिचहत्तर वाटर बॉडीज हर डिस्ट्रिक्ट में, टोटल कह रहे हैं पचास हजार, कब तक? पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस तक। हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। Next question, free high speed wifi at village panchayat in UP. Free high speed wifi at village panchayat in UP, ये लिखा हुआ ऐसा मिला तो क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी है, याद रखिएगा। विलेज पंचायत है इसीलिए हाई स्पीड वाईफाई बहुत बड़ी बात है इनके लिए। Number one sugar producer Maharashtra, number one sugar producer Maharashtra, याद रखिए जब होता है ज्योग्राफी के सेशंस, हम लोग भी जब ज्योग्राफी के सेशंस दे रहे हैं, ऐसी चीजों में क्या होता है कि कभी कोई ऊपर चला जाता है स्टेट और कभी कोई ऊपर चला जाता है, तो ये चेंजेबल है, आप इसको ज्योग्राफी से रिलेट कर दोगे फटाफट से। लेकिन मैं इसको करंट अफेयर्स का ही क्वेश्चन बोलूंगी, आपको बता दूं, क्योंकि ये अभी चेंज होकर के हाल फिलहाल न्यूज में आया है। Maharashtra number one sugar producer. Free breakfast in government schools of Tamil Nadu, कितना बड़ा इनिशिएटिव, बच्चे स्कूल आएंगे तो हम कह रहे हैं कि, अ, उनको ब्रेकफास्ट भी कराया जा रहा है, वो भी फ्री में। तमिलनाडु का इनिशिएटिव है, आपको बता दूं गवर्नमेंट स्कूल्स का, याद रखिएगा पक्का से। सारे के सारे चारों क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट पेज देखिए, इंटरनेशनल न्यूज में अब हम पढ़ रहे हैं PM attends Quad leaders summit in Tokyo Japan.
क्वाड क्वाड्रिलैटरल वाला, चार वाला, तो क्वाड का मतलब चार वाला ना, तो अभी चार ही देश हैं, यूएस है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, इंडिया है। यूएस है, जापान है, इंडिया है, ऑस्ट्रेलिया है। तो जापान में टोक्यो में क्वाड का समिट, ध्यान से देखिए, पीएम ने अटेंड किया Quad leaders summit in Tokyo Japan. ठीक है, ये बात मैं आपको बता रही हूं। अब यहां पर सबके हेड्स, प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट, वो भी तो नाम याद करने पड़ेंगे ना, अब इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्या करें, क्वाड का समिट अटेंड करके आए हैं प्रधानमंत्री मोदी, तो हम कह रहे हैं US president Joe Biden, Joseph Biden, Japanese PM Fumio Kishida, Australian prime minister Anthony Albanese, Anthony Albanese Australian प्रधानमंत्री। तो India signs investment incentive agreement with USA. India ने इन्वेस्टमेंट इंसेंटिव अग्रीमेंट जो है यूएसए के साथ साइन किया है, पक्का याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजेश भूषण है ये, chair of committee B at seventy fifth World Health Assembly. दोबारा से ध्यान से सुनिए, राजेश भूषण जो है हेल्थ सेक्रेटरी हैं इंडिया के, ठीक है, हेल्थ सेक्रेटरी है, तो जो हेल्थ असेंबली होगी उसमें चले जाएंगे। इसमें आपको चेयर ऑफ कमिटी बी, दो कमिटीज एक्चुअल में, हम कह रहे हैं कमिटी ए है, कमिटी बी है, हम कह रहे हैं तो चेयर ऑफ कमिटी बी कौन है? राजेश भूषण है। जो Rajesh Bhushan World Health Assembly उन्होंने अटेंड की, और हम कह रहे हैं ये कौन से नंबर की थी? ये सेवेंटी फिफ्थ नंबर की, पिचहत्तरवें नंबर की वर्ल्ड हेल्थ असेंबली थी जो जिनेवा में हुई। ठीक है, याद रखिएगा पक्का से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, India's rank on World Economic Forum Travel and Tourism Development Index 2021। ध्यान से देखिए, इंडिया का रैंक हमेशा पूछा जाने की पॉसिबिलिटी होती है। कहाँ की बात कर रहे हैं? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बात कर रहे हैं, लेकिन वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में पूरी क्या बात कर रहे हैं कि travel and tourism development index, travel and tourism development index 2021 में इंडिया का रैंक चौवनवा था, फिफ्टी फोर्थ था। पहला जापान, दूसरा यूएस, यूएसए और स्पेन, और इंडिया का रैंक क्या है? Fifty fourth. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 15, सीओपी 15, UN convention to combat to fight desertification. Desert बनेगा तो डेजर्ट नहीं बनने देना है तो उसको क्या करेंगे? कॉम्बैट करेंगे। तो हम कह रहे हैं कि conference of parties 15 of UN convention to combat desert desertification at Abidjan कोटे डिवारा कंट्री का नाम है कोटे डिवारा। हम कह रहे हैं उसमें एक जगह अभिजान, हम कह रहे हैं वहां पर सीओपी पंद्रह का कन्वेंशन, यूएन कन्वेंशन हुआ। थीम इसका था land life legacy, land life legacy, from scarcity कमी टू प्रोग्रेस टू प्रॉस्पेरिटी। तो हम कह रहे हैं फ्रॉम स्केरसिटी टू प्रॉस्पेरिटी, ये थीम किसका, ये कह रहे हैं सीओपी फिफ्टीन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का regional anti terrorist structure meet जो कहां पर हुआ, दिल्ली में हुआ। दोबारा देखिए, रैट्स बोलते हैं इसको, ये लोग बोल रहे हैं मतलब, तो रैट्स क्या है, regional anti terrorist structure, Shanghai cooperation का रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर का मीट हम कह रहे हैं कहां पर हुआ, दिल्ली में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अच्छा अब ये डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं, यहां पर आपको बता दूं कि प्रधानमंत्री मोदी गए थे इस प्लांट को का उद्घाटन करने के लिए, इसीलिए आपके लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। इफ्को का बनाया प्लांट है, हम कह रहे हैं इफ्को है कहां पर, पहले कलोल गुजरात में, ठीक है। वहां पर क्या किया है, वर्ल्ड का पहला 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 nano urea liquid plant open किया है इफ्को ने, ध्यान रखिएगा। और पूरा लिखा हुआ है वहां पर, wholly owned by cooperatives, wholly owned by cooperatives, पढ़ लीजिए ध्यान से। कह रहा है वर्ल्ड का पहला nano urea liquid plant reopen, मतलब हम कह रहे हैं ओपन किया है यहाँ पर इफ्को ने किया है। इफ्को का पहले से प्लांट है वहां पर, मतलब इफ्को प्रेजेंट है वहां पे, और कलोल गुजरात जगह की बात हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप 9000 horse power electric locomotive manufacturing unit unveiled at Dahod Gujarat, ये भी गुजरात की खबर है। हम क्या कह रहे हैं दोबारा सुनिए, दाहोद गुजरात जगह पे 9000 horse power electric locomotive manufacturing unit unveil किया गया है। और जो ये 20,000 करोड़ लिखा है, यहाँ पर हम आपको इसके अंदर ब्रैकेट के अंदर ये बता रहे हैं कि कितना एक्सपेंडिचर, कितना आउटले, कितना खर्चा उसके ऊपर। तो ये 20,000 करोड़ का खर्चा हम बता रहे हैं किसके ऊपर, इस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए दाहोद गुजरात में जिसे बनाया गया। इंडिया का पहला, मतलब आप ये समझिए कि इंडिया का own hyperloop made by railways and IIT Madras. यहां पर आप ध्यान से इस चीज को याद रखिएगा कि हाइपरलूप कुछ ऐसा दिखता है, हाइपरलूप कुछ ऐसा दिखता है, अगर आप ध्यान से देखो तो हम कह रहे हैं कि इंडिया का अपना हाइपरलूप रेलवे और आईआईटी मद्रास मिल करके बना रहे हैं, बना रहे हैं, ये याद रखना है आपको। तो किसका कौन बना रहा है आपको ये याद रखना पड़ेगा, इसीलिए लिखा है वहां पे आईआईटी मद्रास। गवर्नमेंट की स्कीम्स एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछी जाती हैं। लगभग हम लास्ट पे पहुंचने वाले हैं, आपको बता दूं तो ये गवर्नमेंट स्कीम्स इंपॉर्टेंट होती हैं, छोड़ तो आप अभी भी नहीं पाओगे, स्किप आप अभी भी नहीं कर पाओगे। 2023 स्वच्छ सर्वेक्षण आठवें नंबर का होगा 2023 वाला, और हम कह रहे हैं इसका थीम बताया गया है वेस्ट टू वेल्थ, याद रखिए वेस्ट टू वेल्थ इसका थीम बताया गया है आठवें नंबर के 2023 वाले स्वच्छ सर्वेक्षण का, जिसका थीम है मतलब अंडर, वो ये कहना चाह रहे हैं आपको Swachh Bharat mission urban 2.0 by ministry of housing and urban affairs. Main क्या है? स्वच्छ भारत मिशन है अर्बन, शहरी 2.0, जो किसका है? Ministry of housing and urban affairs का है। उसके तहत, उसके अंतर्गत स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 वाला होगा ना, सीधी बात है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप जरा पढ़िए, model schools to train students for future, model schools to train students for future as per national education policy 2020, 2020 मतलब पीएम श्री, नाम याद रखिए, model schools to train students for future, PM Shri, model schools to train students for future as per national education policy 2020। Next में अगर आप देखेंगे तो पीएम एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम भी चल रहा है, तो कह रहे हैं इसको कंटिन्यू करते रहेंगे, एम्प्लॉयमेंट आपको मिलता रहेगा 25-26 तक, जिसका आउटले आपको बताया जा रहा है तेरह हजार पांच सौ चौवन दशमलव चार दो करोड़, thirteen thousand five hundred fifty two crore जो है जिसके ऊपर खर्चा होगा, किसके ऊपर? पीएम एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम के ऊपर, जिसमें हम कह रहे हैं जो 25-26 तक क्या होगा, कंटिन्यू करता रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब अवार्ड्स एंड प्राइजेस, ठीक है, यहाँ पे गोल्डन आई अवार्ड है, आपको ये आई बनी हुई दिख रही है इस अवार्ड के अंदर, ध्यान से देखिए, गोल्डन आई अवार्ड है जिसको फ्रेंच में ये लोई डोर बोलते हैं, L'Oeil d'Or at seventy fifth Cannes to Shaunak Sen, documentary इनकी ऑल that breathes. यहां पर <clears throat> डोर का मतलब गोल्डन है और लोई का मतलब आई होता है, इसीलिए उसको गोल्डन आई अवार्ड को वो लोई डोर बोलते हैं। हम कह रहे हैं कि 75वें नंबर का कान फेस्टिवल जिसमें शौनक सेन को उनकी डॉक्यूमेंट्री के लिए अवार्ड मिला। पिक्चर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, डॉक्यूमेंट्री का नाम पूछा जाएगा आपसे, all that breathes. Next question में WHO Global health leaders award 2022 ASHA workers को मिला है। आपने बहुत सारे पोस्ट देखे होंगे जिसमें अब लोग आशा वर्कर्स को कॉन्ग्रेचुलेट करते हुए दिखाई दे रहे होंगे आपको एकदम से अचानक से। तो आशा वर्कर्स को कॉन्ग्रेचुलेट इसलिए किया जा रहा था कि पैंडमिक के टाइम उन्होंने कितना ज़्यादा काम किया, आप जानते हैं। वन मिलियन विमेन हैं जो आशा वर्कर्स कहलाई जाती हैं, जो बनी होती हैं। ये मतलब अभी ग्रुप का आपको बता रही हूँ कि कैसा है। अगर आप आशा का फुल फॉर्म जानना चाहें तो एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट होता है, accredited social health activist ASHA workers. इनको क्या मिला, हम कह रहे हैं डब्ल्यू एच ओ का ग्लोबल हेल्थ लीडर्स अवार्ड 2022। यहाँ पे हम रैप अप कर रहे हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक का बटन दबा दीजिएगा, नहीं समझ आया तो इंग्लिश वाला देख सकते हैं अगर लैंग्वेज बैरियर था। Thank you so much for watching.